हेलो एवरीवन, तो 24 जनवरी मॉर्निंग शिफ्ट JEE Main का पेपर आपसे डिस्कस किया जा रहा है। आ, काफी सारे क्वेश्चंस आपके सामने ऑलरेडी डिस्कस किए जा चुके हैं and we are really thankful to our students जिनकी वजह से अपन क्वेश्चन रिट्रीव कर पाए और Memory Based क्वेश्चंस हैं तो डेफिनेटली डेटा में थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकते हैं, बट uh, फिर भी आपको एक पैटर्न uh, देखने को मिलेगा क्वेश्चंस का जो आपको आगे आने वाले पेपर्स में हेल्पफुल हो सकता है। तो ट्वेंटियथ क्वेश्चन ऑनवर्ड्स बात कर रहे हैं, तो इसमें हमारे पास एक सिंपल सा आईटीएफ का क्वेश्चन था। जैसा कि JEE Main का पैटर्न भी रहा है, आईटीएफ का बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन हमेशा पूछते हैं। तो tan inverse this plus sec inverse this, तो अगर अपन इस पार्ट को सिंप्लीफाई करते हैं तो अगर डिनोमिनेटर से रूट थ्री कॉमन लेते हैं तो ये आपका वन अपॉन रूट थ्री हो गया। वन अपॉन रूट थ्री मतलब कि pi by six, tan inverse one upon root three pi by six plus यहां पर एक बहुत सिंपल सा इरेशनल नंबर्स के अंडर रूट्स अपन टेंथ क्लास में भी पढ़ते हैं। तो अगर अपन यहां पे eight plus four root three को देखें तो आ, अगर अपन न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये sixteen plus four root three into two divided by twelve plus three root three into two बन जाता है। ठीक है, अच्छा अब आप नोटिस करिए कि न्यूमरेटर को अपन कितना लिख सकते हैं। देखिए न्यूमरेटर आपका लिखा हुआ है two root three plus two का होल स्क्वायर। आप देखिए इसको लिख सकते हैं two root three plus two का होल स्क्वायर। आप देख सकते हो, क्रॉस वेरीफाई करिए आ, तो sixteen plus eight root three आ जाएगा। और अगर अपन इसको देखें आ, तो इसको अपन लिख सकते हैं थ्री प्लस रूट थ्री का होल स्क्वायर। ये देखिए ट्वेल्व प्लस सिक्स रूट थ्री आ जाएगा और ये पूरा अंडर रूट के अंदर है, तो अपन देख सकते हैं कि ये बन जाएगा sec inverse two root three plus two divided by three plus root three. और यहां पे बहुत कंफर्टेबली अपन देख सकते हैं कि ऊपर से टू कॉमन लेंगे तो रूट थ्री प्लस वन आएगा, यहां पर अगर रूट थ्री कॉमन लेते हैं तो रूट थ्री प्लस वन आएगा, तो अल्टीमेटली ये टू बाई रूट थ्री है, या फिर अपन कॉस इनवर्स में रूट थ्री बाई टू बोल देते हैं, वो भी हमारा थर्टी डिग्री हो गया, तो ये भी पाई बाई सिक्स आ गया। तो pi by six plus pi by six that will become two pi by six और पाई बाई थ्री। तो ये काफी ऑर्डिनरी क्वेश्चन आपको देखने को मिला आईटीएफ का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
तो ये देखिए ट्वेंटी फर्स्ट नंबर जो क्वेश्चन रिट्रीव किया गया, consider a GP with fourth term 500। तो देखो भाई जीपी का फोर्थ टर्म आपको गिवन है, मतलब अपन बोल सकते हैं कि A R cube is equal to 500, ये आपको पता है, ठीक है। If S N denote sum of first n terms, बड़ी नॉर्मल सी बातें लिखी हुई है, ऑफ जीपी सच that, देखिए ये जो इनइक्वालिटी लिखी हुई है S six is greater than S five plus one. देखो यार S six is greater than S five plus one, अगर अपन एस फाइव को इधर देखें तो देखा जाए तो S six minus S five it is actually T six, sixth term. तो अपन इस बात को यूं रीड कर सकते हैं कि sixth term is more than one, right. And अगर आप ये वाली इनइक्वालिटी देखें तो S seven minus S six is nothing but T seven only, तो T seven is less than one. काफी सिंपल प्रॉब्लम है अभी तक की। अगर अपन देखें तो सिक्स्थ जो टर्म है ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का that is more than one, और जो सेवेंथ टर्म है वो लेस देन वन है, और फोर्थ टर्म 500 है। ये तीन इंफॉर्मेशन दे रखी है। तो कॉमन रेशियो वन अपॉन एम दिया हुआ है, m belongs to natural number, तो find number of possible values of m, मतलब कॉमन रेशियो क्या क्या हो सकता है अल्टीमेटली आपको ये कमेंट करना है, कॉमन रेशियो पे कमेंट करना है। अच्छा तो एक बात सोचते हैं कि टी सेवन एक्चुअली क्या होगा, A R to the power six, A R cube already 500 है, तो अपन कह सकते हैं कि A R to the power six को मैंने लिखा 500 into R cube less than one, ठीक है, और आर आपको वन अपॉन एम दे रखा है, तो अगर मैं इसको वन अपॉन एम क्यूब लिख देता हूं तो m cube is more than 500, ठीक बात है। अच्छा फिर आते हैं यहां पे टी सिक्स। देखो भाई टी सिक्स का मतलब हुआ A R to the power five, और ए आर क्यूब आपको 500 दिया हुआ है, तो we can write it 500 into R square more than one, and because R is one upon m, तो ये देखो आपके पास हो गया m square is less than 500। देखो मैंने क्रॉस मल्टीप्लीकेशन इसलिए किया है क्योंकि m नेचुरल नंबर है, पॉजिटिव नंबर तो हो ही गया वो, है ना, तो इसलिए अपन इनइक्वालिटी में क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं। देखो ये आपको सजेस्ट करता है कि m अगर नेचुरल नंबर है तो m क्या होना चाहिए। आ, अगर अपन इस पे कैलकुलेशन करें तो सिक्स का क्यूब आप सबको याद होगा 216 होता है, और सेवन का क्यूब करेंगे तो 343 आएगा, और एट क्यूब है ना, एट क्यूब कितना हो जाएगा, टू की पावर नाइन, पांच सौ बारह हो जाएगा। यानी कि m की वैल्यू एट से शुरू हो गई है ना, एट से स्टार्ट हो गई। और अगर अपन यहां पे देखें तो m स्क्वायर 500 से कम होना चाहिए, तो m की वैल्यू गेस करते हैं तो 20 से 400 आएगा, 21 ठीक है, और 22, आ, 22 स्क्वायर एक बार करके देख लेते हैं, आ, वैसे आपको याद भी हो सकता है बट एक बार देख लें, 484 है ना, तो m की वैल्यू 22 भी चलेगी, 23 नहीं चलेगी, मतलब 8 टू 22 कुछ भी हो सकता है। M का वैल्यू 8 से लेके 22 कुछ भी हो सकता है। इसमें पूछा था नंबर ऑफ वैल्यूज, तो 8 से लेके 22 तक अगर अपन बात करें तो कितनी वैल्यूज हो गई, फिफ्टीन, फिफ्टीन वैल्यूज आ गई, एट टू ट्वेंटी टू है ना, फिफ्टीन। तो m के लिए फिफ्टीन पॉसिबल वैल्यूज हो गए। तो देखो अगर अपन बात करें तो सीक्वेंस एंड सीरीज का बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम है। देखी जाए तो आपको तीन इंफॉर्मेशन दे रखी है और उससे आपको कॉमन रेशियो पे कमेंट करना है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। तो ये देखिए ट्वेंटी सेकेंड नंबर प्रॉब्लम, देखो इसमें लिखा हुआ है P Q R lies on the sides A B B C C A respectively of a triangle ABC, dividing dividing them in the ratio one is to two. ठीक है, तो एक काम करते हैं, पहले अपन डायग्राम बना लेते हैं। तो जो क्वेश्चन में कहा जा रहा है उसके बेसिस पे एक डायग्राम कंस्ट्रक्ट करते हैं। ये हमारे पास एक ट्रायंगल एबीसी हो गया, राइट। ये आपके पास ट्रायंगल एबीसी हो गया। इसमें पी एबी पे है तो पी इज समवेयर हियर, और ये वन इज टू टू में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। और क्यू, क्यू आपका बीसी के ऊपर है, तो मान लेते हैं क्यू यहां पे है, और ये रेशियो भी वन इज टू टू है, ऐसा क्वेश्चन में लिखा हुआ है। और आर सी ए पे है, लेट से आर यहां पे हो गया, और ये रेशियो भी वन इज टू टू है, है ना, सी ए, ठीक है। Then ratio of areas of triangle ABC and triangle PQR. Okay, देखिए ये आपके पास एक ट्रायंगल PQR बन रहा है, तो आपको बताना है कि वो जो बड़े वाले ट्रायंगल का एरिया है और वो जो बीच में ट्रायंगल PQR बन रहा है, आ, इन दोनों ट्रायंगल्स के एरियाज का क्या रेशियो होगा, ठीक है। देखो ये एक ट्रिग्नोमेट्री का आसान सवाल है, बेसिकली एरिया ऑफ ट्रायंगल ही यूज करना है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। अपन एक काम करते हैं कि सपोज ये वन इज टू टू रेशियो है, तो मान लेते हैं कि आ, ये जो लेंथ है वो L है, तो ये टू एल हो गई, ठीक है। और ये जो लेंथ है सपोज ये M है, तो ये टू एम हो गई, और ये लेंथ जो सी आर है इसको मैंने N बोला, तो ये टू एन आ गया, ठीक है। अच्छा, अब अगर अपन बड़े ट्रायंगल का एरिया देखें, ट्रायंगल एबीसी का एरिया, ठीक है, तो अपन बोल सकते हैं किसी भी ट्रायंगल का area half A B sine C, half B C sine A, half C A sine B, है ना, मतलब दो साइड्स का प्रोडक्ट और उनके बीच का जो एनक्लोज्ड एंगल है उसका साइन और हाफ, ठीक है। तो अगर अपन ट्रायंगल एबीसी का एरिया देखें तो अपन बोल सकते हैं half this length into this length. देखो ये लेंथ थ्री एल है और ये कितना है थ्री एन, तो ये आपके पास आ जाएगा नाइन एल एन और साइन ए। ये देखिए ये आपका एरिया आ गया, ठीक है, ट्रायंगल एबीसी का, ठीक है। अच्छा, आ, अब इसी एरिया को आप ऐसे भी लिख सकते हो, आप सोचो कि मैं इसको ऐसे लिखूंगा हाफ। अभी अपन ने ये वाली और ये वाली साइड देखी थी, अपन एक काम कर सकते हैं ये वाली और ये वाली साइड को भी देख सकते हैं और एनक्लोज्ड एंगल एंगल भी ले सकते हैं। तो ये टोटल लेंथ थ्री एल है और ये टोटल थ्री एम है, तो एल एम आ जाएगा यहाँ पे, तो ये कितना आ जाएगा नाइन एल एम sine B, right. और अगर अपन आ, ये वाली साइड और ये वाली साइड के बेसिस पे आ, एरिया पे कमेंट करें तो ये हो जाएगा हाफ इंटू, देखिए थ्री एम और ये थ्री एन, तो ये हो जाएगा nine times M N sine C, right. तो ट्रायंगल एबीसी का एरिया अपन इन तीन तरीकों से लिख सकते हैं। अच्छा, अब अगर अपने को ट्रायंगल पीक्यूआर का एरिया निकालना है तो अपने पास एक ऑप्शन है कि मैं आ, ये छोटा सा एक ट्रायंगल दिख रहा है ट्रायंगल एपीआर, और एक ट्रायंगल आपको देख ये दिख रहा है सीआरक्यू, और एक ट्रायंगल आपको दिख रहा है ट्रायंगल बीपीक्यू। अगर मैं इन तीनों ट्रायंगल्स के एरियाज को निकाल लेता हूं तो आ, बीच वाले ट्रायंगल का एरिया भी आ जाएगा। तो मान लेते हैं अपन ने इसको डेल्टा नाम दे दिया, राइट, डेल्टा नाम दे दिया, सपोज ये डेल्टा है, ठीक है, और तो ऑब्वियसली ये भी डेल्टा है और ये भी डेल्टा है। अब अगर अपन ये वाले ट्रायंगल का एरिया देखें तो ये कितना होगा, आप नोटिस करिए इस बात को। देखो इसका एरिया आएगा, ये 2m है और ये 2n है और ये एंगल C है, तो अगर आप इसका एरिया देखें तो हाफ दिस इंटू दिस, तो mn sin C आ गया, ये देखिए mn sin C, ये देखिए mn sin C। और अगर अपन इसका एरिया देखते हैं तो हाफ L इंटू टू एन यानी कि ln sin A आ गया। और अगर अपन इस वाले ट्रायंगल का एरिया देखते हैं तो ये अपने पास आ जाएगा lm sin B, ठीक है। अच्छा, अब आप एक बात सोचिए कि mn sin C इस जगह से आप देख सकते हैं this is twice of delta by nine, देखिए ये टू डेल्टा बाई नाइन है। सिमिलरली ये भी आपका टू डेल्टा बाई नाइन है, और अगर अपन इसको देखें तो ये भी आपका टू डेल्टा बाई नाइन आ रहा है। मतलब अगर अपन देखें तो अगर बड़े ट्रायंगल का एरिया, ट्रायंगल एबीसी का एरिया डेल्टा है तो ये two delta by nine, two delta by nine और ये टू डेल्टा बाई नाइन, मतलब अल्टीमेटली ये आपका सिक्स डेल्टा बाई नाइन हो गया, सिक्स डेल्टा बाई नाइन। तो अगर अपन ये वाले ट्रायंगल का एरिया देखें तो ये अपने पास कितना आ जाएगा, थ्री डेल्टा बाई नाइन, है ना भाई, ये आपका सिक्स डेल्टा बाई नाइन और टोटल तो डेल्टा है तो ये बीच वाला डेल्टा थ्री डेल्टा बाई नाइन यानी कि डेल्टा बाई थ्री हो गया। तो अपन ये कह सकते हैं कि अगर बड़े ट्रायंगल का एरिया डेल्टा है तो ये छोटा ट्रायंगल पीक्यूआर इसका एरिया वन थर्ड होगा, वन थर्ड होगा। तो आपको रेशियो निकालना था, ratio of area of triangle ABC and triangle PQR, तो ट्रायंगल एबीसी का एरिया तीन गुना होगा तो थ्री इज टू वन है ना, तो ये आपका एरिया थ्री निकल के आ गया, राइट। तो देखिए ये भी एरिया ऑफ ट्रायंगल का आसान सवाल ही आ, कहा जाएगा। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये देखिए आपके पास एक रिलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन, जैसा कि अपन देखते हैं रिलेशन, स्टैट्स, रीजनिंग, ये बहुत छोटे छोटे से टॉपिक्स हैं और इनके क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी हमेशा बनी रहती है। तो एक सिंपल क्वेश्चन देखिए, एक रिलेशन दिया हुआ है, natural number two natural number such that ये रिलेशन है GCD of A B is equal to one and two A is not equal to B, तो रिलेशन बताना है रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक ट्रांजिटिव में क्या होगा। देखो भाई, अगर अपन रिफ्लेक्सिव की बात करें, ए कॉमा ए लेते हैं तो GCD of A comma A one होगा, ये बात तो बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि अगर मैंने दो नंबर्स फाइव फाइव ले लिए तो फाइव कॉमा फाइव का जीसीडी, जीसीडी मतलब एचसीएफ, वो तो फाइव आ जाएगा। तो GCD of A and A will be one, ये स्टेटमेंट हमेशा सही नहीं होगा, केवल एक ही केस में सही होगा जब ए और ए दोनों वन हो जाए, ठीक है। तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं हुआ। सिमेट्रिक की अगर बात करें तो अगर ए और बी दो नंबर्स हैं जिनका जीसीडी वन है तो बी और ए का भी जीसीडी वन होगा, बहुत सिंपल सी बात है। तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं हुआ, सिमेट्रिक है, ठीक है। अब बात आती है ट्रांजिटिव। देखो अगर दो नंबर ए और बी हैं जिनका जीसीडी वन है, मतलब वो दोनों को प्राइम है, और बी और सी का भी जीसीडी वन है, मतलब बी और सी भी को प्राइम है, तो जरूरी नहीं है कि ए और सी भी को प्राइम हो। फॉर एग्जाम्पल आप एक पिक कर सकते हैं फोर सेवन एंड सेवन एट। ये देखिए फोर सेवन का जीसीडी आपका वन आएगा, सेवन एट का भी जीसीडी वन आएगा, बट फोर एट का जीसीडी वन नहीं आएगा, है ना। मतलब ए बी है, बी सी है, बट ए सी नहीं है रिलेशन के अंदर, तो ये ट्रांजिटिव भी नहीं हुआ, ठीक है। तो अगर आप ऑप्शंस पे आए तो रिफ्लेक्सिव एंड ट्रांजिटिव, ये ऑप्शन अपने आप में गलत हो गया, रिफ्लेक्सिव बट नॉट ट्रांजिटिव, तो रिफ्लेक्सिव तो नहीं है ये, सिमेट्रिक बट नॉट ट्रांजिटिव, तो yes symmetric but not transitive, है ना, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव, तो ये भी गलत हो गया। तो ये बहुत ही सिंपल देखिए रिलेशन का, बस आपको पता होना चाहिए रिलेशन का कंसेप्ट क्या होता है और आप इसे नेल डाउन कर देंगे, राइट। फिर आते हैं अपन इस ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन पे। Sorry, consider the vectors u and v, consider a vector w such that, ये एक आपके पास एक रिलेशन दिया हुआ है, ये एक रिलेशन दिया हुआ है, v dot w is equal to two दिया हुआ है, then find u dot w, है ना। आ, ये जैसा कि मैंने शुरू में ही बोला कि जो डेटा रिट्रीव हुआ है बच्चों से आ, उसके बेसिस पे ही ये क्वेश्चन आपको डिस्कस किए जा रहे हैं। तो इस आ, इन सभी क्वेश्चंस को डिस्कशन आ, करने का जो मेन उद्देश्य है वो ये है कि अभी जो आने वाले दिनों में जेईई मेन बच्चे देने वाले हैं उनको एक क्वेश्चन का प्रारूप मिल जाए। एग्जैक्ट क्वेश्चन यही का यही जेईई मेन में पूछा गया था, इसकी गारंटी नहीं है, बट हाँ प्रारूप जो पैटर्न है, पैटर्न ऑफ द क्वेश्चन, वो बिल्कुल आइडेंटिकल आपको मिलने की उम्मीद है। तो अब यहां पर देखिए आपको यूवी दो वेक्टर दिए हुए हैं, आपको u डॉट डब्ल्यू कैलकुलेट करना है। तो देखो ऐसे वेक्टर इक्वेशंस अपन ने सॉल्व किए, क्लास में अपने सॉल्व होते हैं ये। तो v cross w is equal to u plus lambda v। देखो यहां पर एक प्रॉब्लम ये है कि लैम्डा आपको दे दिया गया है, जबकि लैम्डा हमको पता नहीं है, है ना, लैम्डा कहीं भी क्वेश्चन में गिवन नहीं है। तो ये एक, एक हिंट भी दे रहा है आपको कि अगर आप लैम्डा को हटाना चाहें तो अपन इस पूरे इक्वेशन में अगर v के साथ क्रॉस कर देते हैं, v के साथ क्रॉस, तो ये वाला पार्ट जीरो हो जाएगा। और हम वेक्टर इक्वेशन में ये काम करते भी हैं। अच्छा, v के साथ क्रॉस करने में यहाँ पे वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट आएगा जिसमें v dot w vector v आएगा, v डॉट w भी क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है। ये मोटिवेशन है v के साथ क्रॉस करने का। तो अपन ने इस इक्वेशन को v के साथ क्रॉस कर दिया।
ये देखिए, this is equal to v cross u, right. देखिए ये बना v dot w that is 2 times vector v minus v dot v, तो v dot v हमारा मॉड v स्क्वायर हो जाएगा। मॉड v आप देख सकते हैं अंडर रूट 3 आ रहा है, तो ये अपने आप में आ गया 3 times v dot w vector v minus v dot v that is mod v square times vector w is equal to v cross u। ये लीजिए, अब अगर आप इस इक्वेशन के अंदर देखें तो आप बहुत कंफर्टेबली देख सकते हैं कि आपको W मिल चुका है। क्यों? क्योंकि आपको पहले से वेक्टर v और वेक्टर u क्वेश्चन में गिवन है। तो मैं यहां से W निकाल लेता हूं, तो 3w is equal to 2v minus v cross u। ये देखिए, अब मेरे को निकालना था u डॉट w, तो अपन यहां पे u के साथ डॉट कर देते हैं, तो u dot w is equal to, देखिए ये अपने पास आ गया twice of u dot v, और ये जो v क्रॉस u है, जब आप इसके साथ u का डॉट करेंगे तो वो जीरो हो जाएगा। तो देखिए काफी आसान सवाल बन गया ये। ये अपने पास आ गया thrice of u dot w is equal to u dot v calculate कर लेते हैं। U dot v देखिए कितना आएगा, 1 प्लस 11 12, 12 माइनस 9, 12 माइनस 9 कितना हो गया भाई 3, तो 3 बाई 2, ये देखिए है ना। तो 3 times u dot w is equal to u dot v 3 by 2 और इंटू 2 भी था, इंटू 2 भी था। देखो 2 2 नलीफाइड हो गया, अल्टीमेटली u डॉट w आपका कितना निकल के आ गया 1, है ना। U डॉट w आपसे पूछा गया था तो ये आपका 1 निकल के आ गया, है ना, फोर्थ ऑप्शन। तो ये हम लोगों ने आ, आपके सामने सभी क्वेश्चंस रखे और उम्मीद करते हैं कि आप लोगों ने, जो बच्चे ऑलरेडी आज सवेरे की शिफ्ट में पेपर देके आए हैं उनका पेपर बढ़िया गया होगा, और जो आगे वाली शिफ्ट के पेपर हैं जिन बच्चों के, उन सभी को मेरी तरफ से ऑल द वेरी बेस्ट। बहुत ही शांत दिमाग के साथ आपको जितना आता है, जितना आपने पढ़ा हुआ है, उसको बहुत बढ़िया तरीके से डिलीवर करने की कोशिश करिए। जेईई मेन के आगे आने वाले पेपर्स में भी हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि आपको एक बड़ा bunch of problems easy questions का मिलेगा, जिसको करके आप एक बढ़िया रैंक सिक्योर कर सकते हैं। तो wish you all the best for upcoming exams.